हेलो फ्रेंड्स, आज आपको मैं बता दूंगा चूहे कार के केबिन के अंदर कैसे चले जाते हैं। तीन पॉइंट हैं, वो आपको दिखा देता हूं, सोल्यूशन भी आपको दिखा देता हूं। सबसे पहला पॉइंट यह है आपका काउल। इसके ऊपर लगे होते हैं वाइपर ब्लेड, जो अभी मैंने सारा चीजें हटा रखी हैं। काउल के आप पास में देखोगे ये लोकेशन, यहाँ पे एक होल होता है और यहाँ से एयर इंटेक होती है जब हम एसी को रिफ्रेश मोड पे चलाते हैं तब, और यहीं से चूहे एंटर करते हैं। और जब चूहा यहाँ से एंटर करेगा तो सीधा आ जाएगा आपके एसी ब्लोअर के अंदर, फिल्टर को काटेगा, फिल्टर काटने के बाद यहाँ वहां घूमेगा और फिर उसको एक्सेस मिल जाएगा यहाँ से निकलने का, पूरे केबिन में घूमने का। और कई बार तो ऐसा भी होता है चूहा इस लाइन के अंदर जाके मर जाता है, और जब लाइन के अंदर चूहा मर गया तो धीरे धीरे इतनी गंदी स्मेल आने लग जाएगी तो आप चूहा ढूंढते रहते हैं, चूहा नहीं मिलता है। और चूहा निकालने के लिए पूरा ये डैशबोर्ड हटाना पड़ता है, पूरा सिस्टम क्लीन करना पड़ता है, जो कि एक बहुत टाइम का काम है और मोटा खर्चा भी लेता है। दूसरा पॉइंट, चूहे कहाँ से अंदर जाते हैं, ये आप देख रहे हैं यहाँ से वायरिंग अंदर जाती है, वहां पे रबर की एक सील लगी हुई होती है कुछ इस तरह से। अब ये सील जब डैमेज हो जाएगी या फिर सही से नहीं लगी होगी तो यहाँ से चूहा केबिन में एंटर कर जाएगा। तीसरा पॉइंट होता है चूहों के अंदर आने का, ये डिग्गी, डिग्गी में लगा होता है हमारे रियर एंड, कुछ इस जगह पे ये लोकेशन है, ये दिख रहा है आपको, ये ये वेंट होता है वेंटिलेशन के लिए, लेकिन कई बार चूहे यहां से भी एंटर करते हैं। अब इसमें से जो सबसे मेन पॉइंट है ये वाला पॉइंट, इसको मैंने बंद करने के लिए एक वीडियो में आप लोगों को दिखाया था, इस तरह का नेट इंस्टॉल करके। जब यहाँ पे हम नेट इंस्टॉल कर देंगे तो यहाँ से चूहों की एंट्री बंद हो जाएगी और एयर पास हो पाएगी। आप देख रहे हैं ये जाली हमको इंस्टॉल करनी है यहाँ पे। अगर आपकी भी गाड़ी में ऐसी प्रॉब्लम होगा तो वहां से बंद कर सकते हैं। मतलब हर गाड़ी के अंदर ऐसा वेंट होता ही होता है और ये प्रॉब्लम रिपीट रिपीट हर गाड़ी में आती है, लेकिन कंपनी इसकी तरफ कभी ध्यान नहीं देती, नहीं सोचती कि यार एक रेड मैश हम क्यों नहीं लगा के दे देते। उस वीडियो के कमेंट में भी आप देखोगे तो बहुत सारे लोगों ने यही कमेंट किया है कि ये काम छोटा सा कंपनी क्यों नहीं करके दे देती, छोटी सी एक जाली लगा के दे दे जिससे कि चूहे वहाँ पर एंटर ना कर सके। और वो छोटी सी जाली ना लगाने की वजह से आप इतनी बड़ी गाड़ी बना के दे रहे हो 8 लाख की, 10 लाख की, 20 लाख रुपए की, और वो छोटी सी जगह आप छोड़ देते हो, जाली नहीं लगाते वहाँ पे, वहाँ से चूहे गाड़ी के अंदर घुस जाते हैं। आप लोगों ने तो वीडियो को पसंद किया ही, साथ में टाटा ने भी इसके ऊपर काम किया। ये गाड़ी खड़ी है हमारी tata Punch, और इसमें एक चीज़ आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये लगा हुआ है इसका काउल, वाइपर्स लगे हैं। ये ट्रे मैंने उस वाली गाड़ी में हटा रखी थी जो गाड़ी है शेवरलेट बीट। अब इस ट्रे के नीचे वो होल कटा हुआ था, अब आप यहाँ देखो, मतलब टाटा ने ऑलरेडी वहां पे नेट इंस्टॉल करके दे दिया। और, और बहुत सारी कंपनियां ऐसी हैं जिसके अंदर ये ऐसा ही होल कटा हुआ आता है और वहां से चूहे गाड़ी के अंदर जाते हैं, भले मारुति हो, हुंडई हो या कोई भी हो, लेकिन स्पेशली आज टाटा ने इसके ऊपर काम किया। तो thanks कहना चाहूँगा टाटा मोटर को, स्पेशली हमारी ज़रूरतों को समझने के लिए और उस पर काम करने के लिए। Thank you Tata motor. और इस वीडियो में फिलहाल इतना ही था। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, और मन में अभी भी कुछ सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और हाँ, नेट कैसे मैंने इंस्टॉल की थी, ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मिलेगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.